क्या आपने कभी ये सोचा है कि अमेरिका का नाम अमेरिका क्यों है? इसमें both North America, South America और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, कहाँ से आया ये वर्ड? आज इस पे बात करते हैं। कल वाली वीडियो जो मैंने डाली तो उस पर एक बहुत ही सुपर नाइस कमेंट आया, जिसको पढ़ने के बाद मेरा खून जो है वो डबल हो गया बढ़ के, आहा, और मैं चढ़ गया झाड़ पे और मैंने सोचा कि अब मैं इस टॉपिक से रिलेटेड या इससे मिलते जुलते टॉपिक्स पे और शायद बात करना पसंद करूँगा, क्योंकि मैं अक्सर करता हूँ Politics पे बात, बट एक नेगेटिविटी वाला हाई मूड रहता है उस चीज़ में। जैसे राहुल गांधी जी की यूएस की वीडियो जो उनकी यात्रा चल रही है उसके ऊपर मैं बात कर रहा था। कितनी बात कर लोगे आप यार। मैंने दोबा-, मैंने वो वीडियो देखी, मैंने जब उसकी स्टार्टिंग का कुछ देखा, मैंने कहा यार इस पर तो तीन चार दिन और बात कर, कर ले बंदा तो भी ख़त्म नहीं होने वाली। पर उस I don't know, मैं ऐसा इंसान हूँ नहीं शायद जैसे कंटिन्यूसली नेगेटिव या फिर इवन एक बार भी नेगेटिव बनना पसंद है। चीज़ ये है कि आपको जाना पड़ता है ऐसी चीज़ों में क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अम, एक और उनकी कोई पिक्चर आई थी, इल्हान उमर जो यूएस कांग्रेस वुमेन है, क्या बोला जाए यार, क्या आई बहुत बुरे शब्द है मेरे पास उस इंसान के लिए। वैसे लोगों के साथ जाके वो मीटिंग कर रहा है वो बंदा वहाँ पे यार, India का एलओपी है। चिंता या कंसर्न का मैटर है ये। एनीवे छोड़ियो यार, अ, उस पर मूड हम ख़राब अपना नहीं करेंगे, हम आएंगे अपने मुद्दे पे। तो कल वाली वीडियो पे एक अच्छा कमेंट आया, बहुत ज़्यादा सुपर नाइस कमेंट आया, उनको thank you जिन्होंने कमेंट किया, और उसकी वजह से मुझे मोटिवेशन भी मिला और मुझे लगा कि शायद ये एक ज़्यादा अच्छा, आ, टाइप ऑफ कंटेंट है जिस पे मुझे बात करनी चाहिए। Politics पे भी करूँगा मैं बात, बट शायद कोशिश करूँगी थोड़ा कम हो जाए, Right, क्योंकि पिछले दिनों में बहुत ज़्यादा हो गया था। आ, ओके, तो कल हम बात कर रहे थे, आ, जो एक्सप्लोरेशंस शुरू हुए न्यू वर्ल्ड के। मैंने कल वर्ड भी यूज़ किया था न्यू वर्ल्ड का। आ, इसमें इटालियन एक्सप्लोरर्स का बहुत बड़ा हाथ है, और दो कंट्रीज़ जिनका बहुत बड़ा हाथ है वो हैं पोर्चुगल और स्पेन, जिनको मैं कह रहा था ये ओजी कंट्रीज़ हैं। और इनके जो क्रिश्चियन मोनार्क्स थे, इजाबेल और फर्डिनेंड स्पेन के स्पेशली, वो भेजा करते थे। वैसे तो पोर्-, ये, ये बहुत ही ज़्यादा हाईली रिलीजियस टाइम भी था और ये एरिया भी था।
इवन दो लोग सोचते हैं कि रेनेसांस एक मूवमेंट थी अवे फ्रॉम रिलीजन बट ऐसा रियल में नहीं है। Renaissance within religion actually movement होती है कि जितने भी आप स्कॉलर्स देखते हो ना न्यूटन व्यूटन जो भी हैं यूरोपियन स्कॉलर्स साइंटिस्ट्स ये सब के सब बहुत ज़्यादा रिलीजियस थे। अगर आज के पॉइंट ऑफ़ व्यू से देखा जाए फुल मतलब चर्च के मेंबर ये वो बहुत कुछ इनका सिस्टम था इस तरीके का। तो आ, एक ऐसे ही इटालियन सीफेरर या एक्सप्लोरर जो भी आप वर्ड यूज़ करना चाहो थे। आ, और बाय द वे उस वक्त इटली इटली नहीं था जैसे आज के टाइम में मॉडर्न डे इटली है। सिटी स्टेट्स थी वहाँ पे। जैसे कि आपने रोमन एम्पायर के टाइम पे भी रोम जो वहाँ की कैपिटल है उसके नाम पे वो एम्पायर था ना कि इटालियन एम्पायर था Right और जैसे वहाँ पे जेनोवा हो गया फ्लोरेंस हो गया वेनिस हो गया इन सिटी के अपने अपने वो होते थे गवर्नमेंट या nation nation state city nation state basically जैसे कि ग्रीक में भी ग्रीस में भी आपने सुना होगा। स्पार्टा का स्पार्टन जो थे वो स्पार्टा से थे ऐसे ही एथेंस से जो थे वो एथेंस के थे। तो वहाँ पे एक जगह थी फ्लोरेंस आई मीन अभी भी है इटली में एक शहर है फ्लोरेंस। अब बहुत ज़्यादा रिच हुआ करता था क्योंकि जैसा कि मैंने बताया ज़्यादातर ट्रेडर्स सिटी थी ट्रेडर्स की सिटी थी बेसिकली। इन सिटीज़ के लोग ट्रेडिंग करते थे थ्रू मेडिटेरेनियन ओवरऑल और दूसरे हिस्से में भी दुनिया के। और इसी तरीके से इन्होंने नेविगेशन एस्ट्रोनॉमी इन चीज़ों में अपनी जो कैपेबिलिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा डेवलप कर ली क्योंकि इन कैपेबिलिटीज़ की डिमांड थी ओशन में जाने के लिए या फिर सी में जाने के लिए। मेडिटेरेनियन सी अपने आप में देखने में लगता है कि छोटा सा है Europe और अफ्रीका के बीच में, लेकिन वो एक्चुअली एक बहुत ही डेंजरस सी है। उसमें टाइड्स करंट्स बहुत आ, मतलब एक्सट्रीमली हार्श होते हैं। Same with Black Sea by the way जो यूक्रेन के साउथ में और टर्की के नॉर्थ में आई थिंक तो एनीवे तो एक, एक ऐसे ही फ्लोरेंस के एक्सप्लोरर थे अमेरिगो वेस्पुची। इटल इटालियन में सी सी आई जब एंड में आता है तो वो ची प्रोनाउंस होता है सी प्रोनाउंस जैसे अगर आप लोगों ने गुची की स्पेलिंग देखी होगी तो जी you see सी आई है, उसे गुसी नहीं कहते, उसे गुची कहते हैं, ये एक इटालियन प्रोनाउंसिएशन का रूल है। आ, तो वैसे ही उनके लास्ट नेम है सी सी आई वेस्पुची है वो। तो अमेरिगो के नाम से अमेरिका उन, उस पूरे लैंड मास का नाम पड़ा। तो ये एक एक्सप्लोरर थे जिनके नाम पे इस बात का खिताब जाता है कि इन्होंने एक, एक तो न्यू वर्ल्ड की जो टर्म है वो इन्होंने ही बनाई, और दूसरी अब इन्होंने जो भी इनका नियो दिया नियो दियास जो भी इटालियन की टर्म होगी, नुवो नुवो दियास या वट एवर, बट उसका लिटरल ट्रांसलेशन न्यू वर्ल्ड ही होता है इंग्लिश में। तो ये वो इंसान थे जिन्होंने पहली बार ऑन पेपर इस चीज़ को इस्टेब्लिश किया कि जो नॉर्थ और साउथ अमेरिका है वो बेसिकली एक फोर्थ कॉन्टिनेंट है अफ्रीका, एशिया और Europe के अलावा। इसीलिए और क्योंकि इस जगह पे अभी तक कोई भी रिकॉर्डेड, आई मीन पहले भी विजिटर्स एक्चुअली जा चुके हैं। फॉर एग्जांपल जो नॉर्स लोग हैं, जो आ, उनके लिए एक वर्ड है मैं भूल गया अभी, वो वहाँ के लोग गए हैं। उससे पहले आइस एज में ईस्टर्न नॉर्दर्न एशिया से जो लोग गए थे, जो वहाँ के एक्चुअली नेटिव पॉपुलेशन बन गई, वो लोग गए थे। तो आ, तो पहले भी कनेक्शंस हुए हुए हैं, क्योंकि नॉर्दर्न क्यूबेक और न्यू फाउंडलैंड का जो एरिया है उसमें नॉर्थ Europe से पहले भी गए थे। यार एक बड़ी फेमस ये ट्राइब्स हैं या ग्रुप ऑफ पीपल है नॉर्दर्न Europe से, जिनको आ, मेरे दिमाग में इस वक्त नाम याद नहीं आ रहा, बहुत ही बहुत पॉपुलर वर्ड है, एक टीवी सीरीज़ भी है उस उस वर्ड के नाम से। आ, तो ये एक्सप्लोर ये एक्सप्लोरर थे और इन्वेडर्स होते थे बेसिकली। तो इन्होंने actually I think nine hundreds के आसपास ही डिस्कवर कर लिया था नॉर्दर्न ये जो न्यू फाउंडलैंड जो प्रोविंस है Canada का, इस एरिए के रीजन को। सेंट लॉरेंस रिवर वहाँ से बहती है, वो जो कि पूरी की पूरी ग्रेट लेक्स में आती है, हडसन बे को जोड़ती है। वो उस सेंट लॉरेंस रिवर से डाउनवर्ड भी आ गए थे काफ़ी, ऐसा जितना मैंने देखा है। आ, तो बेसिकली वेस्पूची को क्रेडिट दिया जाता है कि इस बंदे ने आ, ये चीज़ एस्टैब्लिश की जनरल पीपल के अंदर, जनरल नॉलेज में कि एक फोर्थ कॉन्टिनेंट भी है और ये वो लैंड मास है जो हमने डिस्कवर किया है, ये सिर्फ एक आइलैंड नहीं है। क्योंकि इससे पहले जो ओरिजिनल खोज हुई थी ना, जब जो कोलंबस ने जो लैंड सबसे पहले ढूंढा था, कोलंबस की जो पहली वोयाज में उसने जो सब जहाँ वो लैंड हुआ था सबसे पहले, वो जगह वो आइलैंड है जो आज के टाइम में दो कंट्रीज़ के बीच में एक आइलैंड है, उसको हिस्पैनियोला कहा था उन्होंने। वो दो कंट्रीज़ के बीच में डिवाइड हो गया। उसके वेस्टर्न पार्ट में आई थिंक हेटी आता है और ईस्टर्न पार्ट में आता है डोमिनिकन रिपब्लिक नाम की एक कंट्री है, सैन हुआन शायद कैपिटल है वहाँ का। तो ये दो कंट्रीज़ हैं उस आइलैंड पे। इस आइलैंड का नाम है हिस्पैनियोला और ये पहली बार उन्होंने डिस्कवर किया था कोलंबस ने और इसको हिस्पैनियोला नाम दिया था। बट क्योंकि वो लोग सी फेयरर थे, प्रॉपरली एक्सपीरियंस्ड लोग थे, I mean digital equipment नहीं था उनके पास, लेकिन उन्होंने फिगर आउट कर लिया कि एक छोटा सा आइलैंड ही है बेसिकली क्योंकि आइलैंड का कॉन्सेप्ट तो उनको पता ही था। बट अमेरिगो वेस्पुची ने ये चीज़ इस्टेब्लिश की अपनी राइटिंग्स में, अपने वोयाजेस में, कि ये एक्चुअली एक कॉन्टिनेंट साइज़ का लैंड मास है विच इज़ जिसका मतलब ये है कि ये एक कॉन्टिनेंट है, ये सिर्फ़ एक आइलैंड नहीं है। और क्योंकि उन्होंने अमेरिका की एग्जिस्टेंस को एस्टेब्लिश किया तो इसलिए उनके नाम पे जो कार्टोग्राफर्स थे उस टाइम के, कार्टोग्राफर्स वो लोग होते हैं जो मैप्स बनाते हैं। जब उन्होंने मैप्स बनाए तो उस एरिया के जितनी उनकी अंडरस्टैंडिंग थी उस हिसाब से, अगर आप कभी देखोगे कि फिफ्टीन सेंचुरी के मैप देखो, बिल्कुल ही झंडू से लगते हैं देखने में आज के हिसाब से, लेकिन अपने ज़माने की शायद वो बहुत एक्सपेंसिव और एडवांस एडवांस्ड टेक्नोलॉजी थी। आर्ट का भी यूज़ होता है उसमें काफ़ी। तो उन कार्टोग्राफर्स ने उस लैंड को कुछ नो नाम देना था जो वो अपना मैप बना रहे थे उसके अंदर। उसमें उन्होंने अमेरिगो वेस्पुची के नाम के फ़र्स्ट नाम अमेरिगो के ऊपर अमेरिका नाम दिया और फिर वहाँ से वो चीज़ चल गई। इस तरीके से बेसिकली ये नेमिंग हुई और लोगों ने इसे एक्सेप्ट कर लिया क्योंकि जब अमेरिगो वेस्पुची ने ये सारी अपनी यात्राएँ की तो उन्होंने कुछ लेटर्स लिखे, कुछ चीज़ें छापी और उनको स्पेन में जो मैं कल बता रहा था कास्टील की जो का स्टेट था, उसमें उनको एक गवर्नमेंट पोजीशन मिल गई। गवर्नमेंट पोजीशन बेसिकली वो बंदा उस चीज़ की थी कि एक पूरा उन्होंने डिपार्टमेंट बनाया था एक्सप्लोरेशंस का न्यू वर्ल्ड में और उसमें एक पोजीशन इस्टेब्लिश की कि ये बंदा मास्टर ट्रेनर होगा। वर्ड वो आई थिंक यूज़ करते हैं पिलोटो, जो कि नेविगेटर होता है शायद उसका मतलब। तो ये बंदा मास्टर नेविगेटर होगा और ये पिलोटो मेयोर, ये स्पेनिश का टर्म है। मेयोर, वो लोग जे नहीं प्रोनाउंस करते, जे को ये प्रोनाउंस करते हैं। तो पिलोटो मेयोर मतलब जो ये बंदा मास्टर नेविगेटर होगा, उसका मतलब ये था कि ये बंदा हर किसी को आ, जो भी सी फेयर फेयरर बनना चाहता है, एक्सप्लोरर बनना चाहता है, उसको ट्रेनिंग देगा, उसको प्रॉपर एजुकेशन उसकी और सर्टिफिकेशन वगैरह करेगा। तो ये चीज़ थी। अच्छा, थोड़ा सा अमेरिगो वेस्पुची के, तो आपको अब ये तो पता चल गया कि किसके नाम पे है, थोड़ा सा उनके बैकग्राउंड पे देख लेते हैं। फ्लोरेंस इटली से थे वो। फ्लोरेंस एक ट्रेडिंग सिटी थी बेसिकली, ट्रेडिंग सिटी सभी थी इटली की बेसिकली, कोस्ट पे जितनी सिटीज़ होती हैं। तो आपने शायद नाम सुना हो मेडिचीज़। मेडिची एक बहुत ही रिच ट्रेडिंग रूलिंग फैमिली थी जो कि इस सिटी को रूल करती थी बेसिकली, और उनके नाम के ऊपर बहुत सारी <laughs> कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी हैं, सच उसमें से कुछ शायद सच भी हो। ये लोग बड़े स्कीम स्कीमी होते थे, मतलब डिफरेंट टाइप की, क्योंकि पैसे इनके पास बहुत थे, पावर बहुत थी, क्योंकि बेसिकली ये होल्ड कर रहे हैं एक कनेक्शन ओवरऑल एक लार्ज नेटवर्क में, और वो होल्ड भी कर रहे हैं, ओन भी कर रहे हैं, तो उनके पास पैसे भी बहुत हैं, नेटवर्क्स कनेक्शन बहुत हैं, स्पाई भेजते थे कूज वगैरह करवा देते थे दूसरे स्टेट्स में, इस तरीके की इनके पर ना बातें चलती हैं। तो वेस्पूची की जो फैमिली थी वो बेसिकली थी तो एक एरिस्टोक्रेट मान सकते हो एक तरीके से। रिच नहीं थे, लेकिन अच्छी जान पहचान जैसे जैसे कहते हैं ना कि फैमिली बैकग्राउंड एक बना हुआ है कि ज, कि दुनिया जानती है थोड़ा बहुत Right मतलब जो वहाँ के रूलर्स भी हैं उनके साथ भी थोड़ी बहुत जान पहचान भाई तेरा यहाँ पे बैठता है <laughs> वाला सीन हो रखा था उनका। आ, तो मैं ये क्यों बता रहा हूँ फैमिली बैकग्राउंड वो मैं इस सेंस में बता रहा हूँ कि जो वेस्पूची की अचीवमेंट्स हैं दुनिया में दो कॉन्टिनेंट्स का नाम आपके नाम पे होना और दुनिया की सबसे पावरफुल कंट्री का नाम आपके नाम पे होना बहुत बड़ी बात है यार। आई मीन किसी का जीवन अगर सफल हो रहा है तो उस बंदे का हो रहा है Right या उस जैसे लोग जो इस तरीके के वो करते हैं एक्सप्लोरेशंस अपने लाइफ में। तो उनकी फैमिली में ही सोचो एजुकेशन दी है फैमिली वालों लोगों ने मतलब चाचा या अंकल या कोई ऐसे बंदे ने पूरी उस बंदे को एजुकेशन दी यूनिवर्सिटी वगैरह वो नहीं गई। यूनिवर्सिटीज़ होती थी वहाँ पे उस टाइम पे भी, पर यूनिवर्सिटी वगैरह वो नहीं गया बंदा, उसको फैमिली में ही एजुकेशन दी फैमिली की जान पहचान थी, उस वजह से कनेक्शंस मिले जिसकी वजह से वो बाद में स्पेन में हो जाता है, यानी कि उस वक्त का शहर सेविल नाम का एक शहर है स्पेन में वहाँ पे। और उस जो फैमिली से सीखा था एस्ट्रोनॉमी जनरल लाइक एथिक्स वगैरह जियोग्राफी वगैरह, उससे उसका बचपन से ही इंटरेस्ट डेवलप हुआ था उस चीज़ के अंदर। जियोग्राफी में आई आई थिंक उस बंदे ने मैंने जितना पढ़ा है कि उसने शायद अपने जो कोई बहुत ज़्यादा रिच नहीं वो मारा तो जो उसके कुछ सेविंग्स वगैरह थी भी वो स्पेंड करता था उन चीज़ों पे कि मैप्स ख़रीदने हैं या आ, इस तरीके के जो उस वक्त जिस भी बेसिक लेवल के इंस्ट्रूमेंट आते होंगे कंपस वगैरह उनको ख़रीदना है। तो अपनी जो सेविंग्स वगैरह होती थी वो भी उसमें स्पेंड कर देता था। बट चीज़ ये है कि फैमिली में लोग जा रहे हैं यूनिवर्सिटी एक पाथ भी फॉलो कर रहे हैं, कोई रिलीजन में भी जा रहा है, कोई चर्च में भी ग्रुप में भी ज्वाइन हो रहा है, लेकिन एक ऐसा एनवायरनमेंट बना हुआ है जहाँ से कुछ सीखने को मिल रहा है, जहाँ से एक डायरेक्शन मिल रही है। इसलिए मुझे लगता है कि जो ये बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि हम हमारा किस तरीके की फैमिली में जन्म हुआ है, सिर्फ पैसे के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कि पैसा ही आपको मिले मिल जाएगा इनफ, बट ऐसे पॉइंट ऑफ व्यू से भी कि आ, उस फैमिली में किस तरीके के लोग हैं, उनके किस तरीके के इंटरेस्ट्स हैं, क्योंकि आप बेसिकली अपना सारा टाइम इनिशियल उनके साथ ही डेवलप या सॉरी स्पेंड करोगे और उनके जिस तरीके के इंटरेस्ट्स होंगे उनके बेस पे ही आपके भी इंटरेस्ट बनेंगे, क्योंकि आपके जो इंटरेस्ट डेवलप होंगे वो उसी बेस पे डेवलप होंगे जितनी आपके पास नॉलेज होगी या जिन लोगों के साथ आपने टाइम स्पेंड किया हुआ जितना आपको पता चलेगा।
तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट था। अगर उसने वो टाइम अपने अंकल के साथ स्पेंड नहीं किया होता तो वो एक्सप्लोरर नेविगेटर नहीं बन पाता और पूरी दुनिया में आई I mean mean, इतनी बड़ी लेगेसी नहीं छोड़ पाता। तो ये बड़ी सोचने वाली बात है। ये जो कल हमने वीडियो कल हमने जो बनाई थी इसके क्योंकि ये इतनी लंबी History है इसके साथ शायद लाखों स्टोरीज जुड़ी हों जो कि मुझे ऑफकोर्स नहीं पता पर मुझे उसमें से कुछ पता है। और क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा कल कल वाला वो कमेंट पढ़ के तो मैंने सोचा कि इससे जुड़ी हुई कुछ स्टोरी है जो मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग लगती है जो कि जनरल जिनकी नॉलेज कम है। आ, तो मैंने सोचा इन पे बात की जाए। अगर मुझे कुछ आ, और भी स्टोरीज़ याद आती हैं जो इनके इनसे रिलेटेड है। फॉर एग्जांपल उस प्रिंस की स्टोरी जिसने मतलब जिसको कि जो कि उमैयद लास्ट प्रिंस था और अब्बासिड्स जब पावर में आए तो उन्होंने उसे भगा दिया और वो भागा भागा बेयरली अपनी जान बचाते हुए स्पेन पहुंचा। और स्पेन में जो उसका एक एंड था एम्पायर का, वहाँ पे उसने जाके फिर एक बड़ा गोल्डन एरा के लाइक एम्पायर कंटिन्यू किया। तो ना सिर्फ उसने सर्वाइव ही किया बल्कि उसने एज ए किंग कंटिन्यू किया आ, जो स्पेन में उनका एम्पायर बच गया था और उसकी आने वाली फैमिली ने भी उसे कंटिन्यू किया अगले ऑलमोस्ट छः सात सौ सालों तक। आ, और बड़ी ही बड़ी प्रॉस्पेरस एम्पायर थी वो बाय द वे किंगडम या जो भी कह लो। आ, तो इस तरीके की बहुत सारी स्टोरीज हैं इस चीज़ से जुड़ी हुई। वो वाली जो उस टाइम की जो History है मंगोल्स से जुड़ी हुई बहुत सारी स्टोरीज हैं। नॉर्थ अफ्रीका के कॉन्क्वेस्ट से नॉर्थ अफ्रीका अफ्रीका का तो खैर कॉन्क्वेस्ट हो गया था you know like overall Mediterranean के आसपास जो चीज़ें हो रही थी उससे जुड़ी हुई बहुत सारी स्टोरीज़ हैं। um, अभी तो खैर मेरे ध्यान में नहीं आ रहा जो ये आप क्रूसेड्स वगैरह के बारे में सुनते हो ये भी लगभग उसी बारह सौ इसके आसपास ही चल रहे थे। मंगोल्स का राइज होता है इसी टाइम में ममलूक्स आ जाते हैं उसके थोड़ा पहले इस साइड पे। थोड़ा पहले नहीं ममलूक्स थोड़ा और पहले आ गए थे क्योंकि जैसे जैसे इस्लाम सेंट्रल एशिया में जाता है तो ममलूक्स बेसिकली सेंट्रल एशियन मुस्लिम्स थे टर्किक मुस्लिम जिन्हें कहते हैं। तो बहुत सारी स्टोरीज़ हैं। तो जैसे तो अगर मुझे लगेगा कि लोग इंटरेस्टेड हैं तो मैं कोशिश करूँगा शायद और भी शेयर करने की। आ, अगर आप लोगों का कोई फीडबैक है तो आप कमेंट में बताओ। Thank you.